Hello and welcome, this is doctor Aakriti और आप हैं मेरे साथ on the most dependable learning platform KD campus. आज का सेशन हमारा बहुत ज़्यादा खास फिर से है क्योंकि ये एक पावर पैक सेशन है। आज हम क्या करने वाले हैं, दोबारा से लेके आई हूं आपके लिए पांच का पंच, क्योंकि फिर से हम डिस्कस करने वाले हैं फाइव डिजीजेस और फाइव प्रोटोजोअन डिजीज। तो सबसे पहला क्वेश्चन आया कि प्रोटोजोअन क्या है और प्रोटोजोअन, प्रोटोजोआ कौन सी डिजीजेस कॉज करता है। तो चलो शुरू करते हैं आज का ये पावर पैक सेशन। सबसे पहले प्रोटोजोआ क्या होता है? प्रोटोजोआ होता है एक यूनिसेलुलर यूकैरियोट। यूनिसेलुलर का क्या मतलब है? एक सेल का बना हुआ, यानी एक कोशिका का बना हुआ। एंड यूकैरियोट, यूकैरियोट का मतलब है कि न्यूक्लियस एंड उसके जितने भी सेल ऑर्गेनेल्स हैं उसके अराउंड एक वेल डिफाइंड मेम्ब्रेन है, ठीक है। सो यूनिसेलुलर यूकैरियोट मतलब एक सेल या एक कोशिका का बना हुआ यूकैरियोट। यूकैरियोट मतलब न्यूक्लियस एंड जितने भी ऑर्गेनेल्स हैं उनके अराउंड एक अच्छी सी मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, एक अच्छी सी कवरिंग प्रेजेंट है, ठीक है। अब ये प्रोटोजोआ या तो फ्री लिविंग होते हैं, ठीक है, या तो खुद से रहते हैं, या ये पैरासाइट होते हैं। अब पैरासाइट का क्या मतलब है? पैरासाइट का मतलब है जो किसी पे आश्रित हो, जो किसी पे डिपेंडेंट हो, चाहे वो खाने के लिए हो, चाहे वो जिंदा रहने के लिए हो, जो किसी पे आश्रित होते हैं ना, उनको हम कहते हैं पैरासाइट्स, ठीक है। और जिस पे आश्रित होता है उसको कहते हैं होस्ट। क्या कहते हैं? होस्ट। सो पैरासाइट क्या हो गया? जो अपने खाने के लिए, एनर्जी के लिए या जीने के लिए किसी और पे डिपेंडेंट हो, ठीक है। वो खुद से नहीं करेगा बट वो किसी पे डिपेंडेंट हो या किसी पे आश्रित हो, और वो जिस पे आश्रित होता है या डिपेंडेंट होता है वो क्या होता है? होस्ट, ठीक है। सो प्रोटोजोआ क्या हुआ? देखो, वन सेल्ड एनिमल, एक सेल या एक कोशिका का बना हुआ, और ये हर जगह मिल सकता है आपको, found world wide. Single celled eukaryotes, eukaryotes MCQ, protozoa क्या होते हैं? सिंगल सेल्ड, एक सेल के बने हुए यूकैरियोट्स होते हैं, ठीक है। ये या तो फ्री लिविंग होते हैं या पैरासिटिक होते हैं। क्या होते हैं? या तो ये फ्री लिविंग होते हैं या पैरासिटिक होते हैं। तो चलो पढ़ते हैं सबसे पहला डिजीज जो प्रोटोजोआ कॉज करता है, जिसका नाम है malaria. क्या नाम है? malaria.
अब malaria दो वर्ड से बना हुआ है, मैल एयर। मैल मतलब फाउल मतलब खराब, एंड एयर मतलब हवा, ठीक है। सो दो वर्ड से बना हुआ है, मैल एंड एयर। क्योंकि स्टार्टिंग में जब malaria पाई गई थी ना, तो देखा गया था कि वो ऐसी जगह पे प्रेजेंट है जहाँ बहुत ज्यादा गंदगी है, जहाँ बहुत ज्यादा हवा उसके अराउंड बहुत गंदी हवा है, ठीक है। जैसे पानी जम गया कहीं पर तो वहां पे malaria है ना। और ये अस, असल बात भी यही है कि हर गंदी जगह या जहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा जम जाता है, जहाँ वाटर स्टैग्नेंट होता है, वो कहाँ होता है? वहाँ पे बहुत ज़्यादा मच्छर के ब्रीडिंग होने के चांसेस होते हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा मच्छर होने के चांसेस होते हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि malaria कौन कॉज करता है या what is the causative agent of malaria, mosquito answer नहीं है, द आंसर इज प्लास्मोडियम। क्या आंसर है? प्लास्मोडियम। प्लास्मोडियम होता है कॉजेटिव एजेंट ऑफ malaria, ठीक है, जो malaria को कॉज करता है। और ये क्या होता है? ये एक प्रोटोजोआ होता है। तो malaria कॉज कौन करता है? प्लास्मोडियम। अब मच्छर malaria फैलाते हैं तो मच्छर क्या हो गए? वेक्टर। मच्छर क्या हो गए? वेक्टर। वेक्टर यानी कि जो बीमारी फैलाए। सो मस्कीटो क्या हो गया? वेक्टर। अब देखो मच्छर भी ना कई प्रकार के होते हैं, एनोफिलीस हो गया, क्यूलेक्स हो गया, एडीज हो गया, एक सेकेंड, ठीक है। बट malaria कौन फैलाता है? malaria फैलाते हैं एनोफिलीज, वो भी फीमेल एनोफिलीज। जो मच्छर आपको काटते हैं ना, वो मेल नहीं, वो फीमेल होते हैं। और फीमेल मच्छर क्यों काटते हैं? क्योंकि उनको अपने एग्स को नरिशमेंट देने के लिए हमारे ब्लड की ज़रूरत होती है। क्या बोला मैंने? जो आपको मच्छर काटते हैं वो फीमेल एनोफिलीस मस्कीटो है। कौन सी है? फीमेल एनोफिलीस मस्कीटो, मेल नहीं फीमेल। क्यों? क्योंकि फीमेल को अपने एग्स को नरिश करना होता है, उनको पोषण देना होता है, उनको खाना देना होता है। और वो कौन देता है, कहाँ से आता है? हमारे ब्लड से आता है। हमारे ब्लड में एक प्रोटीन होता है एल्ब्यूमिन, और उनकी ज़रूरत होती है मच्छरों को अपने एग्स को पोषण देने के लिए। इसी वजह से हमें कौन काटता है? फीमेल एनोफिलीस मस्कीटो, ठीक है। सो कौन काटता है? फीमेल Anopheles mosquito. तो अगर पूछा जाए what is the causative agent of malaria, malaria कौन कॉज करता है? Plasmodium. What is the vector, malaria फैलाता कौन है? तो फीमेल एनोफिलीस मस्कीटो। इतनी बात समझ आ गई? चलो आगे, ये देखो, तो malaria का कॉजेटिव एजेंट क्या हो गया? प्लास्मोडियम। प्लास्मोडियम क्या है? प्रोटोजोआ, एमसीक्यू। अब प्लास्मोडियम के भी ना बहुत सारे वैरायटीज हैं, बहुत सारे स्पीशीज हैं, चार तरह के। Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae and Plasmodium falciparum. देखो ये नाम बहुत बड़े हैं, आपको थोड़ी दिक्कत आएगी, बट इनका जानना जरूरी है। तो क्या करो, कॉपी पेन लो और दस बार ये नाम लिखने की कोशिश करो, आपको बिल्कुल याद हो जाएगा। मैं आपको बता भी दे रही हूँ कि आपको एग्जाम में क्या पूछा जाएगा, आपको सब कुछ रटने की जरूरत नहीं है। जितना आपके एग्जाम में पूछा जाएगा उतना याद रखो, और वो मैं आपको बताती जा रही हूँ साथ में। देखो इसमें पूछते हैं कि इन चारों में सबसे डेंजरस कौन है, सबसे ज्यादा जानलेवा कौन है। तो कौन सा malaria है जो सबसे जानलेवा है, कौन सा प्लास्मोडियम है जो सबसे ज्यादा जानलेवा है? वो है आपका प्लास्मोडियम फैल्सीपैरम। कौन सा? प्लास्मोडियम फैल्सीपैरम, ये सबसे जानलेवा है। MCQ, most dangerous, Plasmodium falciparum. ये क्या करता है कि जैसे कि आपने, अ, इसने काटा आपको, ये गया आपके ब्लड में, आपके ब्लड में ये आरबीसीज को बहुत तेज मात्रा में तोड़ता है, ठीक है, बहुत तेज मात्रा में इसने रेड ब्लड सेल्स को तोड़ा, उनसे क्या निकला? हीमोग्लोबिन, ठीक है, और इतनी ज्यादा हीमोग्लोबिन निकल जाएगी कि वो यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर आने लगेगी, ठीक है। क्या बोला मैंने? बहुत तेज मात्रा में रेड ब्लड सेल्स को तोड़ता है कौन? Plasmodium falciparum. और इतनी ज्यादा हीमोग्लोबिन टूट जाती है, रेड ब्लड सेल्स टूटेंगे तो हीमोग्लोबिन निकलेगा, है ना, और इतनी ज्यादा हीमोग्लोबिन बॉडी में इकट्ठी हो जाती है कि वो यूरिन से निकलने लगती है और यूरिन ब्लैक दिखता है, ठीक है। यूरिन क्या दिखता है? ब्लैक, इसीलिए इसका नाम है ब्लैक वाटर फीवर। क्या नाम है? Black water fever. और इसको कौन कॉज करता है ब्लैक वाटर फीवर को? Plasmodium falciparum. सबसे डेंजरस malaria कौन सा होता है? कॉज्ड बाय प्लास्मोडियम फैल्सीपैरम, ठीक है। ऑफ दीज मैलिग्नेंट malaria, मतलब जो सबसे खतरनाक malaria है, is caused by Plasmodium falciparum. ये बिल्कुल ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ याद रखो ना रखो, प्लास्मोडियम फैल्सीपैरम याद रखना, जो सबसे जानलेवा है, ठीक है। अब देखो आया Plasmodium ovale and vivax. Ovale बहुत रेयर होता है, पर जो वाइवैक्स होता है ना, ये इंडिया में मिलता है बहुत ज्यादा, इंडिया में मोस्ट कॉमन आपका वाइवैक्स है। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। अब देखो क्या बताया था मैंने कि कॉज कौन करता है, प्लास्मोडियम। फैलाता कौन है, फीमेल एनोफिलीज। ठीक है, तो जो हमारा प्लास्मोडियम है, है ना, जो प्लास्मोडियम है वो क्या है, पैरासाइट, है ना। क्या बताया था मैंने, जो डिपेंडेंट होता है वो होता है पैरासाइट, और जिस पे डिपेंडेंट है वो क्या हो गया, होस्ट। वो क्या हो गया, होस्ट। तो ये प्लास्मोडियम क्या है, पैरासाइट, है ना, और ये जिस पे डिपेंडेंट होगा वो क्या होगा, होस्ट। तो इस पैरासाइट के दो होस्ट हैं, मतलब ये दो पे डिपेंडेंट है। किस किस पे? सबसे पहले तो डिपेंडेंट है ये फीमेल एनोफिलीस मस्कीटो पे जो इसको फैलाएगा, और दूसरा डिपेंडेंट है ये ह्यूमंस में। क्यों? क्योंकि फीमेल एनोफिलीस कहाँ से खून चूसती है, ह्यूमन से। ठीक है, तो ये आपसे पूछ सकते हैं कि कौन सा वो, अ, ऑर्गेनिज्म है जिसके दो होस्ट होते हैं, कौन सा वो पैरासाइट है जिसके दो होस्ट होते हैं। सो दो होस्ट किसमें होते हैं, प्लास्मोडियम। कौन कौन से? पहला होस्ट, पहला होस्ट है आपका ये primary host is female Anopheles mosquito and secondary host है ह्यूमंस। सबसे पहला किस पे डिपेंडेंट है, फीमेल एनोफिलीस मस्कीटो, और दूसरा ह्यूमंस। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। अब देखो, अब होता क्या है, आपको ना यहाँ पे एक दो टर्म्स मैं बता रही हूँ जो याद रखना है। सबसे पहला टर्म आप याद रखोगे स्पोरोजोइट। ऐसा क्या ऐसा होता है कि हर मच्छर जो हमें काटता है हमें malaria हो जाता है? नहीं होता ना। हमें malaria उसी मच्छर से होता है जिसके पास स्पोरोजोइट है। तो स्पोरोजोइट क्या हो गया, इन्फेक्टिव फॉर्म। इन्फेक्टिव फॉर्म, ये भी एमसीक्यू है। हर मच्छर malaria कॉज नहीं करता, पर जो मच्छर जिसके पास स्पोरोजोइट है अगर उसने हमें काटा तो malaria हो सकता है। तो स्पोरोजोइट क्या हो गया, इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ प्लास्मोडियम, है ना। स्पोरोजोइट क्या हो गया, इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ प्लास्मोडियम। अब देखो सबसे पहले क्या होता है, मच्छर आया, मच्छर ने हमें काटा। जब मच्छर काटता है ना तो वो अपना सलाइवा, अपनी थूक के साथ ये स्पोरोजोइट हमारी बॉडी में इंजेक्ट कर देता है। ठीक है, क्या बताया मैंने, मच्छर आया, काटा, उसने थूक के साथ, सलाइवा के साथ ये स्पोरोजोइट हमारे बॉडी में रिलीज कर दिया। अब ये स्पोरोजोइट सीधे जाएँगे कहाँ, लिवर में। ठीक है, कहाँ पे जाएँगे, लिवर में, है ना।
लिवर से ये जाएँगे रेड ब्लड सेल में। लिवर से कहाँ गए? रेड ब्लड सेल में गए। तो अभी देखो क्या लिखा है, Plasmodium enters the human body as sporozoites. MCQ, sporozoite बताया था ना मैंने क्या होता है, infectious form, through the bite of infected female Anopheles mosquito. यानी वही फीमेल एनोफिलीज जिसके पास ये स्पोरोजोइट है वही malaria कॉज कर देती है। क्यों? क्योंकि जब वो हमें काटेगी तो वो क्या रिलीज करेगी? Sporozoite. The parasites initially multiply within the liver cell. तो सबसे पहले कहाँ गए ये? सबसे पहले चले गए ये लिवर में, and then attack the red blood cells. Liver के बाद कहाँ पे गए? रेड ब्लड सेल्स में चले गए, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ? एक के बाद एक के बाद एक रेड ब्लड सेल्स में गए और रेड ब्लड सेल्स टूटती चली गई, ठीक है। गया मच्छर वहां पे, जो स्पोरोजोइट, सबसे पहले मच्छर आया, स्पोरोजोइट रिलीज किया। स्पोरोजोइट कहाँ ट्रैवल किया? हमारे लिवर में। लिवर से कहाँ गया? रेड ब्लड सेल में। अब एक के बाद एक के बाद एक रेड ब्लड सेल में वो जाते गया और रेड ब्लड सेल्स को तोड़ता गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि उससे उसको न्यूट्रिशन चाहिए, है ना, उससे उसको पोषण चाहिए। तो वो रेड ब्लड सेल्स टूटती गई और टूटी तो क्या रिलीज हुआ? एक टॉक्सिन, एक जहर जिसका नाम है हीमोजोइन। क्या नाम है? हीमोजोइन। और इसी हीमोजोइन के वजह से malaria में बुखार होता है, malaria में कंपन होती है। Fever and chills caused by the release of hemozoin. और हेमोजोइन कब होता है? जब आरबीसी टूटता है तो एक टॉक्सिन रिलीज करता है जिसका नाम है हेमोजोइन। दोबारा बता रही हूं, इस स्लाइड पे सबसे पहला सबसे इंपॉर्टेंट टर्म is sporozoite. Sporozoite क्या है? Infective form. हमें malaria उसी मच्छर से होता है, उसी फीमेल एनोफिलीज से होता है जिसके पास स्पोरोजोइट है या जिसके पास इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ प्लास्मोडियम है, दैट इज स्पोरोजोइट। उसने हमें काटा, सबसे पहले स्पोरोजोइट लिवर में गए, लिवर से रेड ब्लड सेल्स में गए, रेड ब्लड सेल्स को रप्चर किया, उनको तोड़ दिया, उनके टूटते ही एक टॉक्सिन रिलीज हुआ जिसका नाम है हीमोजोइन। और इसी हीमोजोइन के वजह से हमें क्या होता है? फीवर एंड चिल्स, मतलब बुखार और कंपन होती है, ठीक है। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो। चलो अब देखो, ये एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की NCERT human health and disease का डायग्राम है। वही चीज जो मैंने आपको समझाई है एक डायग्राम फॉर्म में है, दोबारा से समझो क्या हुआ। मच्छर ने काटा, मच्छर ने क्या रिलीज किया? स्पोरोजोइट।
स्पोरोजोइट। स्पोरोजोइट क्या है? Infected form of plasmodium. फिर स्पोरोजोइट्स कहाँ गया? लिवर में गया, है ना, लिवर में गया। लिवर के बाद कहाँ गया? रेड ब्लड सेल में गया। लिवर के बाद कहाँ गया? रेड ब्लड सेल में गया, है ना। और रेड ब्लड सेल में इनका होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब यहां पे कहानी में थोड़ा ट्विस्ट है। क्या कहानी में थोड़ा ट्विस्ट है? आरबीसी में हुआ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, कुछ आरबीसी टूट के क्या रिलीज किए? हेमोजोइन, है ना। हेमोजोइन की वजह से हमें फीवर एंड चिल्स होते हैं। वही कुछ आरबीसीज ने गैमेटोजेनेसिस कर दिया, मतलब गैमीट्स बना दी, मतलब मेल एंड फीमेल गैमीट्स बना दी। क्या किया? गैमीट्स बना दी। कुछ आरबीसीज तो टूट के हेमोजोइन बना दी, कुछ आरबीसीज ने मेल और फीमेल गैमीट बना दी। क्या किया? मेल और फीमेल गैमीट बना दी। अब मच्छर ने हमें काटा तो क्या हुआ? ये मेल और फीमेल गैमीट मच्छर के पास चले गए, है ना। मेल और फीमेल गैमीट मच्छर के पास चले गए, वहां उनका फर्टिलाइजेशन हुआ। क्या हुआ? फर्टिलाइजेशन हुआ। कहाँ? मच्छर के अंदर, है ना। और फिर से वो स्पोरोजोइट्स बन गए। गैमीट से क्या बना? गैमीट्स ने क्या किया? फ्यूज किया। फ्यूज करके क्या बनाया? जाइगोट बनाया, और उसी जाइगोट से बन गया स्पोरोजोइट, और वही स्पोरोजोइट हमारे बॉडी में घुस जाता है। ये पूरा साइकिल है। दोबारा समझा रही हूँ क्या हुआ। मच्छर ने जब हमें काटा तो क्या रिलीज करता है वो? अपना इन्फेक्टेड फॉर्म या स्पोरोजोइट। स्पोरोजोइट लिवर में गया, लिवर से रेड ब्लड सेल्स में गया। कुछ आरबीसीज ने क्या रिलीज किया? हेमोजोइन। हेमोजोइन एक टॉक्सिन है जिसके वजह से हमें फीवर एंड चिल्स होते हैं, ठीक है। पर कुछ जो हमारे रेड ब्लड सेल्स हैं उन्होंने गैमीट्स बना दिए, मेल गैमीट, फीमेल गैमीट। अब जब मच्छर ने हमें काटा तो हमारी बॉडी से उसने मेल और फीमेल गैमीट दोनों ले लिया हमारे ब्लड से, है ना। और मेल और फीमेल गैमीट मच्छर में फ्यूज होके मच्छर में जाइगोट बना देगी, और जाइगोट से बनेगा स्पोरोजोइट, और फिर से वही साइकिल रिपीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था प्लाज्मोडियम का लाइफ साइकिल जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। अब आ गया, अब आ जाओ सिम्टम्स ऑफ malaria. सिम्टम्स क्या होते हैं malaria में? तो फीवर और चिल्स तो आपको याद रहेगा ही, है ना। फीवर, शिवरिंग। अब क्या बताया मैंने, आरबीसीज टूटेंगी बहुत सारी, है ना, तो अनीमिया भी हो जाएगा। फीवर याद रखना, चिल्स याद रखना, चिल्स मतलब कंपन, अनीमिया याद रखना, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो याद रखना वो है स्प्लीनोमेगैली। इसका मतलब समझा रही हूं।
स्प्लीनो मतलब स्प्लीन। मेगैली वर्ड जहां पे भी आता है ना, उसका मतलब है एनलार्जमेंट या बड़ा हो जाना। क्या? एनलार्जमेंट। तो malaria में सबसे इंपॉर्टेंट सिम्टम्स क्या याद रखोगे? फीवर याद रखोगे, चिल्स याद रखोगे, अनीमिया याद रखोगे और स्प्लीनोमेगैली। क्यों? क्योंकि बहुत सारी आरबीसीज टूट रही हैं और अगर आपको याद हो ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसीज, जो टूटी हुई आरबीसीज है वो कहाँ पे जाती हैं? वो जाती हैं स्प्लीन में। तो बहुत सारी आरबीसी टूटी, वो टूटी हुई आरबीसीज कहाँ जाती है? स्प्लीन में। इसी वजह से स्प्लीन का साइज बड़ा हो जाता है, जिसको हम कहते हैं स्प्लीनोमेगैली। क्या कहते हैं? स्प्लीनोमेगैली। तो ये थे आपके सिम्टम्स ऑफ malaria. अब आई बात प्रिवेंशन की कि malaria से बचा कैसा, कैसे जाए। तो सबसे पहले तो ये नहीं होने देना वाटर स्टैग्नेशन, कहीं भी पानी का जमावड़ा नहीं होने देना। अगर आप घर में भी पानी स्टोर करते हो तो हमेशा उसको कवर करके रखो, कहीं भी खुले जगह में पानी स्टोर नहीं करना। क्यों? क्योंकि वहां पे मच्छर आराम से पनप सकते हैं। मस्कीटो नेट लगाना है, ठीक है। ये फ्यूमिगेशन भी होता है बहुत सारी सोसाइटीज में, है ना, मच्छर मारने के लिए। और एक फिश होती है जिसका नाम होता है गंबूजिया। क्या नाम होता है? गंबूजिया। इसको हम मस्कीटो फिश भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Mosquito fish. ये क्या करती है, जब ये पानी में रहती है ना तो मच्छर को खा जाती है, ठीक है, मच्छर को खा जाती है, तो मच्छर को पनपने से रोकती है। कौन सी? गंबूजिया। गंबूजिया एक फिश है, एक तरह की मछली है गंबूजिया, जिसका दूसरा नाम है मस्कीटो फिश, क्योंकि ये मस्कीटोज को खा जाती है, ठीक है। तो आपको प्रिवेंशन कैसे करना है? कंट्रोल और एलिमिनेट द वेक्टर्स। वेक्टर्स कौन है? फीमेल एनोफिलीज मस्कीटो, ठीक है। अवॉइड स्टैग्नेशन ऑफ वाटर, मतलब पानी का जमावड़ा नहीं होने देना। Regular cleaning of household coolers, अगर कूलर में भी पानी है तो उनको, उसको भी साफ कर दो, उसको भी जमा नहीं होने देना। मच्छरदानी या मस्कीटो नेट लगाना। इंट्रोड्यूसिंग फिशेज लाइक गंबूजिया, ये मैंने बताया, एमसीक्यू आता है ये भी, ठीक है। गंबूजिया क्योंकि ये मच्छर को खा जाती है। स्प्रेइंग ऑफ इंसेक्टिसाइड्स, है ना, मच्छर मारने की दवा। Doors and windows should be provided with wire mesh. कई बार देखा होगा अपने घर में वो जाली लगी होती है ना खिड़की पे या दरवाजों पे, ताकि मच्छर अंदर ना आए। तो ये थे कुछ तरीके जिससे हम malaria प्रिवेंट कर सकते हैं। अब डेंगू मैंने यहाँ इंक्लूड इसीलिए किया है ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। डेंगू एक वायरल डिजीज है, डेंगू प्रोटोजोअल डिजीज नहीं है। क्या बताया था मैंने? malaria किससे कॉज होता है? प्लास्मोडियम से। प्लास्मोडियम एक प्रोटोजोआ है। डेंगू वायरस से कॉज होता है। डेंगू कॉज होता है फ्लैवी वायरस से, ठीक है, फ्लैवी वायरस से।
बट जैसे malaria में वेक्टर था आपका फीमेल एनोफिलीस मस्कीटो, इसमें वेक्टर है आपका एडीज इजिप्टाई। क्या? एडीज, एडीज मस्कीटो। बताया था ना तीन स्पीशीज, कौन सी? Anopheles, Aedes and Culex. So Aedes aegypti MCQ, ये डेंगू फैलाती है, बट डेंगू होता वायरस से है। सो डेंगू, ये चीज ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना। malaria डेंगू एक जैसा सोच के कंफ्यूज मत होना। Dengue is a viral disease caused by flavivirus, लेकिन इसको स्प्रेड, इसका वेक्टर कौन है? इसका वेक्टर है आपका एडीज इजिप्टाई। ठीक है, समझ आ रही है बात? एडीज, फीमेल एडीज मस्कीटो, सारी फीमेल्स हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि उनको क्या देना होता है? अपने एग्स को न्यूट्रिशन देना होता है, अपने एग्स को पोषण देना होता है। एमसीक्यू, एडीज इजिप्टाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। कॉज्ड बाय ये, अ, ये डेंगू फैलाता है, दिस इज अ वेक्टर। पर डेंगू क्या है? क्या डेंगू एक प्रोटोजोअल डिजीज है? नहीं, डेंगू एक वायरल डिजीज है, बस ये मच्छर उसको फैलाता है। ठीक है, अब आ जाओ दूसरे प्रोटोजोअन डिजीज जिसका नाम है अमीबियासिस। क्या नाम है? Amoebiasis. This is caused by the protozoan Entamoeba histolytica. MCQ. कौन कॉज करता है इसको? एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। इनके सारे पॉजिटिव एजेंट्स आपको पता होने चाहिए। ये पता होना चाहिए कि ये बैक्टीरिया है, वायरस है, प्रोटोजोआ है या क्या है। ठीक है, सो अमीबियासिस कौन कॉज करता है? एक प्रोटोजोआ जिसका नाम है Entamoeba histolytica. Transmission occurs via the faeco oral route. अगर डिजीजेस का आपने वीडियो देखा है, नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाके देखो, उसमें मैंने फीको ओरल बहुत अच्छे से समझाया है। ठीक है, फीको ओरल रूट, ऐसे मैं दोबारा समझा दे रही हूँ। फीको ओरल रूट का मतलब क्या हुआ? जैसे मान लो ये एक पर्सन है ए, इसको हो गया अमीबियासिस। अब इसके एक्सक्रीटा में भी क्या निकलेगा? एमीबियासिस निकलेगा, सॉरी एंट अमीबा हिस्टोलिटिका निकलेगा, है ना। अब उस पे आके कोई मक्खी बैठ गई, हाउस फ्लाई बैठ गई, है ना, और वही हाउस फ्लाई जाके एक स्वीट शॉप में बैठ गई। कहाँ बैठ गई? स्वीट शॉप में। अब जो भी बंदा बी उसी स्वीट शॉप से स्वीट खाएगा उसको क्या हो जाएगा? अमीबियासिस, है ना, उसको क्या हो जाएगा? अमीबियासिस। तो ये होता है फीको ओरल रूट, यानी इसके एक्सक्रीटा पे जो हाउस फ्लाई बैठी वही हाउस फ्लाई जाके स्वीट पे बैठ गई और जिसने भी इस स्वीट को खा लिया उसको हो गया अमीबियासिस। सो अमीबियासिस ट्रांसमिशन क्या है इसका? फीको ओरल रूट। ठीक है, सिम्टम्स सारे पेट के होंगे इसमें, सारे सिम्टम्स जो होते हैं आपके पेट के होते हैं, जैसे constipation, abdominal pain, cramps and stools with blood.
ठीक है, एक्सक्रीटा में क्या निकलेगा? ब्लड निकलेगा, एब्डोमिनल पेन होगा, मतलब पेट में दर्द होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा। ये सारे सिम्टम्स किसके बता रही हूँ? अमीबियासिस के। ठीक है, ये किसके सिम्टम्स बता रही हूँ? अमीबियासिस के। ये कहाँ पे हुए? सारे पेट के सिम्टम्स हुए हैं ना, अमीबियासिस, कॉन्स्टिपेशन, और क्या बताया मैंने? एब्डोमिनल पेन, है ना, या स्टूल्स विथ ब्लड। उसके अलावा कई बार लिवर में भी ये चला जाता है, तो लिवर में जाके कर देता है ये लिवर एब्सेस, मतलब लिवर में पस बना देता है। ठीक है, तो कर देता है लिवर एब्सेस। तो अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि liver abscess is caused by, क्या मार्क करोगे? Entamoeba histolytica, faeco oral route, MCQ, सारा पेट का सिम्टम कॉज करता है, but except of liver. Liver में जाके भी ये लिवर एब्सेस कॉज कर सकता है। So this was about the second protozoan disease, that is amoebiasis. अब आ जाओ तीसरे पे, जिसका नाम है गियार्डियासिस। क्या? गियार्डियासिस। ठीक है, ये कॉज करता है गियार्डिया लैम्ब्लिया। ठीक है, गियार्डिया या जियार्डिया लैम्ब्लिया, एमसीक्यू। देखो मोस्टली ना इनका पेट वाला सिम्टम्स है, तो आपको याद करने में इतनी मुश्किल नहीं आनी चाहिए। अब ये first human parasitic protozoan known, ये सबसे पहला प्रोटोजोआ था जो पैरासाइट की तरह आइडेंटिफाई किया गया था। इसी वजह से इसको कहते हैं grand old man of the intestine, क्योंकि ये सबसे पहले इसी को पहचाना गया था कि ये एक पैरासाइट है। ठीक है, इसलिए इसको क्या कहते हैं? Grand old man of the intestine. ये है एमसीक्यू। गियार्डियासिस कौन कॉज करता है? गियार्डिया लैम्ब्लिया। ये क्या है? सबसे पुराना नोन प्रोटोजोअन है, इसी वजह से इसको कहते हैं grand old man of the intestine. और इसमें भी क्या हुआ? एब्डोमिनल पेन एंड डायरिया, पेट में दर्द, डायरिया, सारे पेट के सिम्टम्स किसके? गियार्डियासिस के। ठीक है, अब आ जाओ स्लीपिंग सिकनेस पे। कौन सी बीमारी? Sleeping sickness. अब इनमें जो आपको क्वेश्चन आता है वो इनका कॉजेटिव एजेंट, यानी कौन, अ, किसके वजह से होता है और किसके वजह से फैलता है, ये दो चीजें आपको याद रखनी है। ठीक है, कॉजेटिव एजेंट और वेक्टर। तो कॉजेटिव एजेंट क्या हो गया इसका? स्लीपिंग, अच्छा स्लीपिंग सिकनेस क्यों बोलते हैं ये भी मैं बताऊंगी। स्लीपिंग सिकनेस का दूसरा नाम है ह्यूमन अफ्रीकन ट्राइपैनोसोमियासिस, क्योंकि ये मोस्टली अफ्रीका में दिखता है। ठीक है, कहाँ पे दिखता है? अफ्रीकन कंट्रीज में दिखता है, इसीलिए इसका नाम है ह्यूमन अफ्रीकन ट्राइपैनोसोमियासिस।
क्यों? क्योंकि इसको कॉज करता है ट्राइपैनोसोमा। कौन सा? ट्राइपैनोसोमा। अगर ट्राइपैनोसोमा ब्रूसी नहीं भी याद कर सकते तो ट्राइपैनोसोमा याद कर लेना, ठीक है। ये एमसीक्यू आता है। ट्राइपैनोसोमा क्या कॉज करता है? स्लीपिंग सिकनेस। और फैलाता कौन है? सीसी फ्लाई। कौन? सीसी फ्लाई। इसमें जो दोनों टी है वो साइलेंट है। तो ट्राइपैनोसोमा कॉज करता है स्लीपिंग सिकनेस और फैलाती है एक फ्लाई जिसका नाम है सीसी फ्लाई, जिसमें टी साइलेंट है, T S E, T S E fly, ठीक है। स्लीपिंग सिकनेस इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये जहां पे भी काटता है ना, उसके बाद ये पूरे बॉडी में फैल जाता है। और क्या होता है कि रात में नींद नहीं आती, बट पूरा दिन भर ऐसा लगता है कि बस बंदा सोता रहे, इसीलिए इस बीमारी को कहते हैं sleeping sickness, altered sleep patterns, ठीक है। रात में नींद नहीं आती बट पूरे दिन उसको लगता है कि मैं बस सोता ही रहूं, सोता ही रहूं, इसलिए इसको कहते हैं sleeping sickness caused by trypanosoma. और फैलाता कौन है? सीसी फ्लाई, एमसीक्यू, ठीक है। अब आ जाओ काला आजार पे। किस पे? काला आजार। काला आजार क्या कॉज करता है? बुखार, है ना। काला आजार कॉज करता है बुखार, है ना। इसका दूसरा नाम है दम दम फीवर। काला आजार बुखार, कौन सा बुखार? दम दम। सो काला आजार, kalaazar also known as dum dum fever. इसको कौन कॉज करता है? इसको कॉज करता है लीशमेनिया, लीशमेनिया डोनोवानी। कौन कॉज करता है? लीशमेनिया डोनोवानी। और इसको फैलाता कौन है? सैंड फ्लाई। ये भी फीमेल सैंड फ्लाई होती है, ठीक है। तो काला आजार या बुखार, काला आजार या दमदम fever caused by Leishmania donovani and transmitted by, इसको फैलाता कौन है? सैंड फ्लाई। ये भी फीमेल होती है, ठीक है, क्योंकि इसमें कंटिन्यूअस फीवर, काला जार बुखार, इतना याद रखना, हमेशा फीवर होगा। फिर होगा हेपैटोमेगैली। मेगैली का क्या मतलब बताया था? एनलार्जमेंट। और जब लिवर वाली क्लास, जो फर्स्ट क्लास ली थी लिवर वाली क्लास, उसमें बताया था हेपैटो वर्ड जहां भी हो मतलब लिवर। तो इसमें क्या होगा? लिवर एनलार्जमेंट, लिवर एनलार्जमेंट, ठीक है, liver enlargement, that is hepatomegaly. So ये हो गया कालाजार यानी दमदम फीवर बुखार, कालाजार बुखार caused by Leishmania donovani, transmitted by sand fly. ये सारा आपका एमसीक्यू है, ठीक है।
आई बात समझ? तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन खत्म होता है, जहां हमने 5 प्रोटोजोअन डिजीजेस के बारे में बात की, malaria में डिटेल में बात की। हर बीमारी का पॉजिटिव एजेंट एंड वेक्टर आपको ध्यान रखना जरूरी है, मतलब वो बीमारी होती किसके वजह से है और फैलती किसके वजह से है। कुछ भी याद ना रखो तो कॉज कौन करता है, फैलाता कौन है। और malaria में आप याद रखोगे कौन सा टर्म, स्पोरोजोइट। स्पोरोजोइट क्या होता है? इन्फेक्टिव फॉर्म। जो बुखार और ये सारे चिल्स होते हैं वो किसके वजह से होते हैं? हीमोजोइन टॉक्सिन के वजह से। ठीक है, इतनी बात समझ आ गई। अब बस आप लोगों को इन्फॉर्मेशन एंड दोबारा रिमाइंडर के लिए ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मई से हमारा, अ, NEET, अ, NEET कोर्स लॉन्च हो रहा है फॉर 2021 बैच, जिसकी डिटेल सारी आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे है। ऐप डाउनलोड करो एंड इन नंबर्स पे कांटेक्ट आप कर सकते हैं। दूसरी बात, ये मेरी फेसबुक की आईडी है facebook dot com slash K D Aakriti. आप फेसबुक पे मुझसे जुड़ सकते हो। इस पे हम रोज़ एम सी क्यू शेयर करते हैं जो पुराने एग्जाम्स में आए रहते हैं। इसके अलावा भी सारे जो वीडियो के लिंक्स हैं वो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो इसके थ्रू आप मुझसे जुड़ सकते हो। Okay, so with this we come to an end of today's session. We will meet soon with a new session. Till then, keep liking, do share and do subscribe. Thank you.